नमस्कार, खबर सेरा हटके में आपका स्वागत है आपके साथ मैं हूँ प्रीती और आज आपको बताने वाली हूँ आप तंबाकों से उड़ रहे हैं हवाई जाहल जानते हैं इसके जानकारी, साउथ अफरीकन एरवेस ने 300 यात्रियों वाले विमान को जोहांस बर्ग के कैप टाउन के वीच तंबाकों के पौधे से बनने वाले बायो डीजल से कमर्शिल विमान चलाने की तयारी चल रही है इसमें सबसे आगे है साउथ अफरीकन एरवेस पिछले साल जुलाई में टेस्ट किया गया था फ्लाइट के रूप में 300 यात्रियों वाले जट विमान को जोहांस बर्ग से कैप टाउन के वीच टोबैको बायो डीजल से उड़ाया था अब अमेरिकी कमपनी बोईंग भी इस दिशा में उसके साथ मिलकर काम कर रही है बड़े पैमाने पर बायो डीजल का इस्तमाल मुमकिन हो जाए तो ये सस्ता होगा और पर्यावरण के लिए अच्छा भी वैग्यानिकों का कहना है कि एक खास तरह के पौधे से बायो डीजल बनाया जाता है इस तरह की तबाकों में निकोटीन की मादरा बहुत कम पाई जाती है साथ अफरिकन एयरलाइन्स इसी साल से टोबैको बायो फ्यूल का इस्तमाल शुरू करने वाली है शुरूबात में फॉसिल फ्यूल में ही बायो डीजल का कुछ हिस्सा मिलाकर प्रयोग किया जाएगा फिर धीरे धीरे फॉसिल फ्यूल का हिस्सा कम करते हुए बायो डीजल का हिस्सा बढ़ाया जाएगा विमान कमपनियों को फ्यूल पर सबसे ज्यादा खर्च करना पड़ता है विदित हों कि ये कमपनी के कुल संचालन खर्च का एक तिहाई भाग होता है और बायो डीजल अभी काफी महगा है लेकिन बड़े पैमाने पर उत्पादन होने पर इसकी लागत कम हो जाएगी International Air Transport Association का मानना है कि यदि बायो डीजल का प्रयोग होने लगे तो aviation industry का carbon footprint 80% तक छोटा हो जाएगा Carbon foot हमारे क्रिया कलापों से पर्यावरण को होने वाले नुकसान पर आधरित होता है जितना छोटा footprint उतना ही कम नुकसान